दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं IPL दोरते इस समाप्त हो चुका है जहाँ पर CSK की टीम ने IPL दोरते इसको जीत कर इतियास रसी दिया है लेकिन अब IPL के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट का समय है और ऐसे में सबसे पहले टीम इंडिया टेस्ट क्रिकेट यानि की वर्ल्ड ट दा देगी WTC के फाइनल में भारते टीम का मुकावला अस्टेलिया के खिलाफ होगा जिसके लिए BCCI ने भारते टीम का एलान कर दिया है BCCI की इस टीम में केल राउल रिसबपन जैसी खिलारियों का नाम नहीं है और वहीं है सस्वी जैसवाल और सुरुकुमरी आदब जै दोस्तो अब आईए जालने थे WTC के लिए भारते टीम का पूरा एसकॉर्ट तो दोस्तो सबसे पहले बलेवाजों की बात करें तो इसमें सबसे पहला नाम कप्ताल रोहित सर्मा का आता है रोहित सर्मा भले ही साइपयल में उतना अच्छा परदर्सन नहीं कर पाए है लेक दोस्तो सुमन इल का बल्ला इस बार आईपयल में जमकर बरसा है जिसके चलते वो इस बार के औरेंज कैप बिनर भी है और ऐसे में इंडेन टीम भी चाहेगी कि इनका बल्ला WTC के फाइनल में खूब बोले जबकि तीसरे नमबर पर क्रिकेट के किंग विराट खोली का नाम है जिसके कारण इनसे भी भारते टीम को काभी उमीद रहेगी जबकि पाचवे नमबर पर अजिंके राने का नाम है और जिंके राने इस आईपयल में लगातार अच्छा परदसन किया है इनोंने चन्नाई के खिलाप अच्छी बल्लेवाजी की थी और चन्नाई की जीत में हीन का और हम एक दान रहा था दोस्तों बलेवाजों के देखने के बाद आ यह देख लेते हैं इसे स्कॉर्ड के और के बारे में तो बीसी सी ईने डवलू टीजी के फाइनल के लिए भाड़ते टीम में कुल्चाल और रांडर को सामिल किया है जिसमें पहले नमबर पर रव बाज माना जाता है जबकि इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर अक्सर पटेल है अक्सर पटेल भी इस आई पेल में अच्छी परदर्शन करके आ रहे हैं जिसके कारण इनसे भी भारते टिम को काफी उमीद होगी और वहीं अल्राउंडर की इस लिस्ट में चौते नमबर पर सा विगेट कीपिंग किया था और इस सब पंद के गयर मुझूद की में टीम इंडिया को इसे काफी जादा उमीदे रहेगी जबकि विगेट कीपर की इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर इसान किसन का यह आई पेल उतना अच्छा नहीं गया था इसान किसन का परदर्शन इस सांदार बॉलिंग करते हुए परपल कैप को अपने नाम किया था और यहां अभी काफी अच्छी गेंदवाजी कर रहे हैं और अगर टीम इंडिया को डवलू टीसी का फाइनल जीतना है तो इनका चलना बहुत ही जरूरी है जबकि गेंदवाजों की इस लिस्ट में दूस पर जैदेवु नातकट का नाम आता है जैदेवु नातकट ने रंजी ट्रोफी में काफी अच्छी गेंदवाजी करी थी जिसके कारण यह भी भारती टीम की स्कॉर्ट में सामिल है और अगर इनको खेलने का मौका मिले तो यह भी अच्छी गेंदवाजी कर सकते हैं तो द वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जहिंद वंदे मात्रम